दोस्तों, गर्भावस्था के 36वें या 37वें हफ्ते तक शिशु अपना सर नीचे कर लेता है और गर्भवती महिलाएं ये सोचकर परेशान होती है कि उन्हें ये कैसे पता चलेगा कि उनके शिशु ने सर नीचे कर लिया है, यानी कि शिशु अब cephalic position में आ चुका है। तो आपको बता दूं कि जब आपका शिशु cephalic position में आ जाएगा यानी कि सर नीचे कर लेगा तो गर्भवती महिलाओं को अपने पेट के नीचे के एरिया में यानी कि पेल्विक एरिया में प्रेशर बहुत ज्यादा महसूस होगा और उन्हें साथ में ये भी महसूस होगा कि जब वो खड़ी होंगी उनका शिशु नीचे की तरफ गिर जाएगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, शिशु आपके अंदर बिल्कुल सुरक्षित होता है। इसके अलावा गर्भवती महिला को इस दौरान ये भी महसूस होता है कि शिशु अपने आप को नीचे की ओर धकेलने की कोशिश कर रहा है और साथ ही जब आप अपने डॉक्टर के पास चेकअप करवाने जाती हैं तो उस दौरान डॉक्टर आपको अल्ट्रासाउंड के जरिए भी ये बता देते हैं कि आपके शिशु ने अब हेड डाउन कर लिया है। और जब आपको अपने अंदर ये सारे लक्षण दिखाई देते हैं यानी कि नौवें महीने में, उसके बाद आपको सावधान हो जाना है और आपको कुछ खास ऐसी गलतियां हैं जो इस दौरान बिल्कुल भी नहीं करनी है ताकि आपका होने वाला शिशु बिल्कुल सुरक्षित जन्म ले, उसे किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो। तो आइए आप जान लेते हैं कि जब शिशु सर नीचे कर लेता है तो उस दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानियां रखनी है। तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा एंड तक बिना स्किप किए, और चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सबसे पहली बात, आपको संबंध बनाने से बचना है। शिशु के head down position में आने के बाद गर्भवती महिलाओं को अपने साथी के साथ संबंध बनाने से बचना चाहिए, क्योंकि संबंध बनाने के कारण गर्भाशय को चोट लग सकती है, जिसकी वजह से शिशु को गर्भ में दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा बिना सुरक्षा के संबंध बनाने से गर्भ में शिशु को संक्रमण होने का खतरा रहता है और साथ ही इस दौरान शिशु को गर्भ में झटका भी लग सकता है। दूसरा है, शरीर पर ज्यादा जोर ना डालें। नौवां महीना लगते ही कुछ गर्भवती महिलाएं नॉर्मल डिलीवरी होने के लिए शरीर पर ज्यादा ही जोर डालने लगती हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है और ऐसा करने से आपकी परेशानी और भी ज्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि शिशु का सर नीचे की ओर आने के बाद गर्भवती महिलाओं को ज्यादा शारीरिक श्रम नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे शिशु को नुकसान हो सकता है। तीसरा है, ट्रैवलिंग ना करें। जब गर्भवती महिलाओं को ये पता चल जाए कि उनके शिशु ने हेड डाउन कर लिया है तो अब उनको ज्यादा ट्रैवलिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ट्रैवलिंग के दौरान शिशु को झटका लगने का खतरा होता है और इससे गर्भ में पल रहे शिशु को और माँ को दोनों को ही नुकसान हो सकता है। इसलिए आपको ज्यादा दूर जाना हो या पास में ही जाना हो, ट्रैवलिंग इस दौरान आप अवॉइड करें और जब बहुत ज्यादा जरूरी हो तभी आप ट्रैवलिंग करें, क्योंकि इससे समय से पूर्व डिलीवरी होने का खतरा होता है। चौथा है, ज्यादा तेजी से चहलकदमी ना करें। दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान वॉक करना बहुत ज्यादा जरूरी माना जाता है और गर्भवती महिलाओं को थोड़ी बहुत सैर जरूर करनी चाहिए। इससे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन भी बना रहता है और नॉर्मल डिलीवरी में भी काफी सहायता होती है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि जब शिशु head down position में आ जाए उस दौरान आपको ज्यादा तेजी से चहलकदमी नहीं करनी है और बहुत ज्यादा वॉक भी नहीं करनी है, क्योंकि ये आपको और होने वाले शिशु को नुकसान में डाल सकता है, क्योंकि इससे पानी की थैली फट सकती है और समय से पूर्व आपकी डिलीवरी हो सकती है। पांचवी बात, खान पान का ध्यान रखें। प्रेगनेंसी के नौवें महीने में गर्भवती महिलाओं को खास तौर पर अपने खाने पीने का ध्यान जरूर रखना चाहिए। ऐसी कोई भी चीज नहीं खानी चाहिए जिससे आपको अपच, गैस या फिर लूज मोशन की समस्या हो। अगर आपको ये कोई भी समस्या होती है तो इससे आपकी परेशानी और भी ज्यादा बढ़ सकती है। इसके अलावा दोस्तों, जब शिशु सर नीचे कर लेता है तो उसके बाद आपको ऐसा कोई भी काम नहीं करना है जिससे कि आपके पेट पर प्रेशर लगे या फिर पेट पर किसी भी प्रकार का कोई झटका लगे, जैसे कि पोछा मारना, सीढ़ियां चढ़ना या फिर उतरना, भारी वजन उठाना, व्यायाम करना या फिर झुककर कोई भी काम करना। इन सभी चीजों से आपको बचना है, क्योंकि इन सभी कामों से माँ और बच्चे दोनों को परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ काम जो कि शिशु के हेड डाउन होने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं करने हैं। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।